Hello students, I am Gurvinder Kaur, senior faculty abhimanu IAS। और आज यहाँ पे हम बात करते हैं पीसीएस से रिलेटेड। पंजाब पीसीएस की नोटिफिकेशन कभी भी आउट हो सकती है students, as you already know about this, right? Okay, अगर मैं बात करूँ नोटिफिकेशन की तो स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा यू नो ऐसे बहुत ही ज़्यादा इस टाइम पे ऐसे फ्रस्ट्रेट से हो रखे हैं कि हाँ जी नोटिफिकेशन क्यों नहीं आ रही है, राइट? तो see here students, notification damn sure exam तो होगा, कभी ऐसा हो ही नहीं सकता कि स्टेट पीसीएस जो है वो एग्जाम कंडक्ट ना करवाए, राइट? एग्जाम तो उनको कंडक्ट करवाना ही पड़ता है, राइट? क्योंकि हर साल जो है बहुत सारी वैकेंसीज जो हैं वो वैकेट होती हैं, राइट? प्रमोशंस होते हैं, रिटायरमेंट होती है, तो एडमिनिस्ट्रेशन में डिमांड तो रहती ही रहती है। तो दैट्स वाई स्टूडेंट्स इस तरीके से आप यू नो एनजाइटी या फिर वो ऐसे फील मत कीजिए कि हाँ जी नोटिफिकेशन नहीं आएगी तो हम क्यों ही हमें अपना टाइम वेस्ट करना है फॉर द पंजाब पीसीएस। तो प्लीज़ स्टूडेंट्स आप मोटिवेट रहिए, राइट? पॉजिटिव रहिए, राइट? पॉजिटिव रहने की ज़रूरत है इस टाइम पे आपको, और अपनी प्रिपरेशन पे फोकस कीजिए, राइट? जो भी आप प्रिपेयर कर रहे हैं उस पे आप फोकस कीजिए, ना कि आप नोटिफिकेशन पे और एग्ज़ाम डेट पे, इन सब चीज़ों पे फोकस करने की ज़रूरत है नहीं आपको, एक्चुअल में नीड नहीं है स्टूडेंट, ठीक है? कई बार क्या होता है, हमें फ्रेंड्स बोल देते हैं या हमें कोई और बोल देता है कि हाँ जी अरे यार जब पेपर आएगा तब देख लेंगे। तो आप एक चीज़ यू नो अपने माइंड में हमेशा रखिए कि ये कोई कॉलेज का एग्ज़ाम नहीं है स्टूडेंट, कोई यूनिवर्सिटी का एग्ज़ाम नहीं है जो आपने एक रात पढ़ा और उसके बाद आपकी जितनी परसेंटेज आ जाए बस ठीक है। ये कंपटीशन है स्टूडेंट, यहाँ पे कंपटीशन के अंदर यू नो आप 0.5, 0.1, 1 मार्क्स की भी वैल्यू होती है, वो आपको इन भी कर सकता है और आउट भी कर सकता है कंपटीशन से। और competition as you already know कि बहुत ज़्यादा होता है, राइट? तो प्लीज़ आप जो है वो नोटिफिकेशन की वेट करना बंद कीजिए, ठीक है? और अपने एग्ज़ाम पे फोकस करो, राइट? उससे रिलेटेड अपनी स्ट्रेटजी बनाओ, सिलेबस कंप्लीट करो, राइट? क्लासेस लगाइए आप फटाफट से अपनी, राइट? आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कीजिए, एमसीक्यू प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है? सी सेट की अच्छी खासी तैयारी कीजिए, बिकॉज सी सेट इसमें क्वालिफाइंग नहीं है स्टूडेंट्स, आपके मार्क्स ऐड होते हैं, तो सी सेट भी आपको बहुत अच्छे से रेडी करना पड़ेगा if you want to clear cut off in the prelims, ठीक है जी? Okay, so let's start our today's topic, ठीक है? तो टुडे का जो टॉपिक है स्टूडेंट वो बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, how can working aspirants manage their preparation while they are in job, ठीक है? तो ये एक ऐसा टॉपिक है स्टूडेंट जिसको लेकर आई थिंक फ्रेशर्स को या फिर और किसी चीज़ और स्टूडेंट्स को तो शायद में भी टेंशन ना होती हो, बट ज़्यादातर जो वर्किंग एस्पिरेंट्स होते हैं उनके लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो होती है that is the time management. Time management.
Time management. See here students, working aspirant के ये वीडियो आज की मेरी टोटली वर्किंग एस्पिरेंट्स को डेडिकेटेड है, जो भी नाइन टू फाइव या फिर रात के टाइम पे कोई आर्मी में है, कोई पुलिस में है, राइट, कोई एडमिनिस्ट्रेशन में है, कोई होम वर्कर है, होम वर्कर भी तो एक वर्किंग एस्पिरेंट ही है, राइट, होम मेकर भी एक एस्पिरेंट है, राइट, वो भी ट्वेंटी फोर अपना जॉब कर रही है, ठीक है, ठीक है, उसमें आपको पेमेंट नहीं मिलती है बट हाँ काम तो आप कर ही रहे हो, यस और नो। तो उन एस्पिरेंट्स को मेरी आज ये वीडियो डेडिकेटेड है स्टूडेंट्स की जो हमारे वर्किंग एस्पिरेंट्स हैं वो अपना प्रिपरेशन कैसे करें वाइल they are working, ठीक है, वाइल they are job. तो जॉब के साथ साथ आपको कैसे मैनेज करना है हम इस पे बात करते हैं स्टूडेंट। सी here student, ये टॉपिक अपने आप में एक बहुत लंबा चौड़ा टॉपिक है, ठीक है, बट हाँ मैं आपको कुछ प्रैक्टिकल यहाँ पे you know practical advice दे सकती हूँ जो पॉसिबल भी है और इवन मेरे बहुत सारे वर्किंग स्टूडेंट्स ने इसको अप्लाई भी किया है, ठीक है, उनका बहुत अच्छे से मैनेज कर पा रहे हैं वो लोग, ठीक है। ट्रस्ट मी स्टूडेंट, प्लीज़ आप अपने टीचर पे ट्रस्ट रखा करो, ठीक है, वो आपको कोई चीज़ ऐसे ही नहीं बता देता, राइट, उसके पीछे उसकी बहुत अच्छी खासी रिसर्च होती है, वो प्रैक्टिकली पहले उसको you know implement करके देता है, फिर स्टूडेंट्स को बताता है कि हाँ जी ये पॉसिबल है या नहीं है, ठीक है। जैसे मेरी एक स्टूडेंट है, प्रियंका नाम की एक स्टूडेंट है मेरी, उसका थ्री मंथ का भी बेबी है, राइट, तो आप सोचिए कि कितना क्रूशियल टाइम है, बट फिर भी, राइट, फिर भी वो मेरे साथ जो है वो अपना टाइम मैनेजमेंट कर पा रही है for the Punjab PCS examination, क्योंकि कहीं ना कहीं स्टूडेंट कुछ भी है, आपको अपने करियर के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए या अपने गोल्स के साथ या टारगेट के साथ, राइट। टाइम सबके पास ट्वेंटी फोर आवर है, चाहे फिर वो इलॉन मस्क है, चाहे फिर वो you know सड़क पे कोई बैगर घूम रहा है, बट दोनों में डिफरेंस ये है कि वो अपना टाइम कैसे यूटिलाइज कर रहा है और बैगर कैसे कर रहा है, उसकी वजह से वो बैगर है और उसकी वजह से वो दुनिया का सबसे you know powerful person में से मान सकते हैं हम उसको, इलॉन मस्क को, है ना। तो सबके पास ट्वेंटी फोर आवर है, किसी के पास ना कम है ना ज़्यादा है, तो उन्हीं को मैनेज करना ही हमारा सबसे बड़ा टास्क होता है। जो इसको मैनेज करना सीख गया समझ लो उसकी लाइफ जो है वो बहुत ईजी हो जाती है, ठीक है। आपने देखा होगा कुछ लोग बहुत अच्छे से मैनेज कर पाते हैं, एक साथ इतने सारे एग्जाम्स को क्रैक कर जाते हैं, उसके पीछे का जो सीक्रेट होता है that is the time management. उन्होंने हर चीज़ को बिल्कुल प्रिसाइज टाइम पे उन्होंने स्टार्ट किया, ठीक है, और उसी टाइम पे उन्होंने उसका एंड किया।
राइट। यही सारा खेल होता है स्टूडेंट आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कहीं ना कहीं टाइम मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है, क्योंकि किसी के पास इतना टाइम नहीं है कि वो चार पाँच साल के लिए एक ही एग्जाम के लिए प्रिपेयर करता रहे, नहीं, वो तो फिर बेवकूफ़ी हो गई, ठीक है, कि आप सिर्फ एक ही एग्जाम प्रिपेयर कर रहे हो, ठीक है, इतने टाइम में, राइट, वो तो बहुत ही एक गलत स्ट्रेटजी हो गई, right. So that's why students time को कैसे मैनेज करना है, सो लेट्स सी। तो see here student, if you are working aspirant, और मैं ऐसा सपोज करके चलती हूँ कि चलो आप जो है वो अपनी लाइफ के ट्वेल्व आवर को बिल्कुल भी वो नहीं कर सकते, स्किप नहीं कर सकते, उसको आपको काम में लाने ही लाने हैं, ठीक है। ये पहले हम नाइन टू फाइव जॉब वाली की बात करते हैं या नाइन टू सेवन जिनकी जॉब है, वो अपना टाइम कैसे मैनेज करें। तो सी here student, जब भी आप काम अपने वर्क में बिजी हैं, कभी भी बहुत बड़ा टास्क नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि बहुत बड़ा अगर आपको टास्क लेके चलोगे तो बिलीव मी स्टूडेंट वो कंप्लीट नहीं होगा। फॉर इंस्टेंस मान लो आपने कहा कि मैं चार से पाँच घंटे डेली पढ़ूँगी या पढ़ूँगा काम के साथ साथ, तो आप ऐसा नहीं कर पाओगे, प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। आप एक दिन कर लोगे, दो दिन कर लोगे, तीसरे दिन आप स्किप कर दोगे कि अरे छोड़ यार नहीं हो पा रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले तो स्टूडेंट आप अपने टाइम स्लॉट को ना टास्क में कन्वर्ट कीजिए और उसको आप जितना छोटा रख सको उतना छोटा रखो अकॉर्डिंग टू your convenient, या जो आपको सही लगता है वैसा रखिए। फॉर एग्जाम्पल आपने थर्टी थर्टी मिनट के, ठीक है, थर्टी थर्टी मिनट के आपने स्लॉट बनाए, ठीक है, टास्क वन, ठीक है, टास्क टू, ऐसे कर करके, ठीक है, टास्क थ्री, और फिर आप क्या करो, उसको आप थर्टी थर्टी मिनट के ब्रेक में पढ़ो, ठीक है। आप कितने भी टास्क बना सकते हो थर्टी थर्टी मिनट के, एक दो तीन चार पाँच, जितने आपको सुटेबल है। और इन थर्टी मिनट में आप बैठकर कोई एक छोटा टास्क पूरा कीजिए। फॉर एग्जाम्पल मान लो आपने एक चैप्टर पढ़ना है तो आप एक चैप्टर पढ़िए, आपने एक टेस्ट लगाना है, आप थर्टी मिनट में एक टेस्ट लगाओ, ठीक है। नेक्स्ट जब थर्टी मिनट आपको मिले, फॉर एग्जाम्पल सुबह के टाइम पे आपने थर्टी थर्टी मिनट के दो स्लॉट लिए, ठीक है, पहले उठ के पढ़े, फिर आपने थोड़ा बहुत काम किया, फिर आपने दोबारा से लगाया, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आप सुबह उठते सार पहले पढ़े, फिर आप रेडी वगैरह होकर फिर से आपने पढ़ना शुरू किया, ठीक है। क्योंकि होता क्या है, जब आप लगातार बैठते हो, मान लो आप एक घंटा दो घंटे, तो आपको थोड़ी टेंशन रहती है, यार मुझे रेडी भी होना है, मुझे जाना भी है, मुझे ये काम भी करना है, मुझे टिफिन पैक करना है, मुझे खाना भी खाना है। तो आप छोटा टास्क लीजिए, छोटे टास्क को पूरा करना बहुत आसान होता है। अच्छा, कई स्टूडेंट्स ऐसा होंगे कहेंगे नहीं मैम थर्टी मिनट नहीं, हम ऐसे कर सकते हैं कि सुबह एक घंटा निकाल लिया, शाम को एक घंटा निकाल लिया, वो भी अच्छी चीज़ है। बट उस एक घंटे में स्टूडेंट आप जो टास्क पूरा करो उसको आप मिनिमम पूरा करो, मतलब कि मिनिमम टास्क होना चाहिए आपका। ये नहीं होना चाहिए कि आपने ये सोच लिया कि आज मैं पॉलिटी की एनसीईआरटी सुबह के सेशन में ख़त्म ही कर दूंगा, नहीं, आप नहीं कर पाओगे। और जब कोई काम पूरा नहीं होता है ना स्टूडेंट, तो उससे आपको आती है डीमोटिवेशन और उससे स्टूडेंट आप स्किप करने की सोच लेते हो कि भाई नहीं हो रहा छोड़ दो। बट जब आप बहुत छोटे छोटे मिनिमल टेस्ट लेके करते हो, टास्क लेके करते हो कि हाँ जी आज मुझे एक चैप्टर पढ़ना है, आज मुझे एक चैप्टर पॉलिटी का पढ़ना है, आज मुझे हिस्ट्री का एक चैप्टर पढ़ना है, आज मुझे एक टेस्ट लगाना है, राइट। जब आप ऐसा सुबह सुबह उठ के या फिर रात के टाइम पे जब आप सोने लगे तब आप एक टास्क बना के बैठो कि हाँ जी मेरे को कल चार टास्क पूरे करने हैं, उसमें मुझे एक पॉलिटी का टेस्ट प्रिपेयर करना है, अटेम्प्ट करना है, मुझे ये क्लास देखनी है, राइट, या मुझे कल के क्लास नोट्स बनाने। जब आप ऐसा करते हो तो आप ये देखना, ट्रस्ट मी स्टूडेंट, आप देखना कि वीक के अंदर जब आप वीक के लास्ट में जब आप संडे वाले दिन फ्री होगे तब आप देखोगे स्टूडेंट कि आप काफ़ी कुछ कवर कर चुके हो पहले से। अदरवाइज अगर आपने बहुत बड़ा बिग टास्क लिया, जैसे कि फॉर एग्जांपल कई क्या करते हैं स्टूडेंट, मैंने देखा है नाइन टू फाइव जॉब की, ठीक है, फिर रात को वो पढ़ने बैठेंगे, जैसे दस से दो बजे तक वो पढ़ेंगे, ठीक है, होगा क्या, दो बजे वो पढ़े, ठीक है, दो बजे सोए, ठीक है, एक दो बजे सोए, और हुआ क्या, सुबह वो उठ नहीं पाए या दिन के टाइम पे उनकी नींद पूरी नहीं हुई, और फिर वो धीरे धीरे करके ग्रेजुअली वो उस टास्क को पूरा नहीं कर पाते और अंदर से डीमोटिवेशन आनी शुरू हो जाती है। ये मेरा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है स्टूडेंट, मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है। जॉब के साथ मैंने भी मैनेज किए हैं प्रिपरेशंस, ठीक है, मेरे स्टूडेंट्स भी करते हैं, तो मैं उनको बहुत प्रैक्टिकल एडवाइस देती हूँ कि स्टूडेंट ऐसा मत करो, आपसे नहीं हो पाएगा, ट्रस्ट मी। तो आप जो अपना टास्क है स्टूडेंट वो बहुत छोटा छोटा रखो, स्मॉल टास्क लो और फिर उनको पूरा करो। आप उसको पूरा भी कर ले जाओगे और कॉन्फिडेंस भी फील करोगे, कॉन्फिडेंट फील करोगे। पूरा दिन आपको ये कॉन्फिडेंस कॉन्फिडेंस रहेगा कि हाँ जी सुबह मैंने दो टास्क पूरे किए थे यार, ठीक है, एक चैप्टर पढ़ा था और एक मैंने टेस्ट दिया था, ठीक है। और जब आप ऐसा करते हो ना स्टूडेंट, स्मॉल टास्क लेते हो, तब आपकी कंसिस्टेंसी भी आती है उसके अंदर, कंसिस्टेंसी भी आती है स्टूडेंट, मतलब कि आप कंसिस्टेंटली उस चीज़ को फॉलो कर पाते हो, ठीक है, हर रोज उसको आप फॉलो कर रहे हो, ठीक है। अब मैं बात करती हूँ, बहुत सारे स्टूडेंट बोलते हैं कि मैम जैसे दो दो घंटे की लेक्चर्स होते हैं, फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ पे हमारा आज के आज ही फर्स्ट नवंबर को बैच शुरू हो रहा है फॉर द PCS एग्जामिनेशन, तो हर हर रोज जो है वो पाँच से सात आपकी जी जीएस की क्लास हुआ करेगी, फाइव टू सेवन, और ऑल्टरनेट पे आपकी सी सेट की क्लास हुआ करेगी।
स्टूडेंट आज मुझे मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है, ठीक है, so please I am really sorry, ठीक है, और प्लीज़ थोड़ा सा मेरे साथ कोऑपरेट करना, ओके। तो फाइव टू सेवन पी एम जैसे है तो वो बोलते हैं मैम इस क्लास को कैसे मैनेज करें। बहुत ईजी है क्लास को मैनेज करना। आप क्या करो, रिकॉर्डेड क्लास देखो। पहली बात तो लाइव की आप टेंशन लो मत, लाइव की लो ही मत। कोई इसमें दिक्कत आती है रिकॉर्डेड में, आप फटाफट से कमेंट कर दो, ठीक है, टीचर को कमेंट करो कि मैम ये चीज़ समझ में नहीं आई या सर आप ये जो चीज़ है ना ये रिपीट कर देना बाद में, ठीक है, आपका हो जाएगा। या आपको किसी टीचर से बात करनी है, आप कॉल कर लो जिस दिन आप फ्री हो, है ना, संडे जिस दिन भी आप फ्री हो शाम के टाइम पे, उस टाइम कॉल कर लो आप, आपको नंबर नीचे दिया होता है, राइट, तो आप वैसे मैनेज कर सकते हो। तो फिर क्या है, आप एक दिन मान लो आपने एक क्लास लगाई, ठीक है, टू टू जो भी आपके टू आवर की फॉर एग्जाम्पल आपकी क्लास है उसको आपने लगाई, साथ साथ में आप नोट्स बना लो। फिर नेक्स्ट डे क्या करो, फटाफट से उस नोट्स की क्या ले लो, एक रिवीजन ले लो, क्विक रिवीजन लो। रिवीजन लेने के बाद फिर आप नेक्स्ट क्लास पे मूव करो, ठीक है, नेक्स्ट क्लास पे आप फिर मूव करो। अब क्या है, इन्हीं क्लासेस को आप जब तक आपकी क्लासेस चल रही हैं आप सिर्फ क्लासेस की टेंशन लो कि क्लास जो है मुझे टाइम टू टाइम क्लास लगानी है, उसके नोट्स को मुझे रिवाइज करना। जब भी दिन में आपका टास्क, जब भी आपको टाइम मिला, आप फटाफट से उस नोट्स को रिवाइज कर लो। और संडे वाले दिन बैठ के आप क्या करो, सारे नोट्स की एक बार रिवीजन ले लो। जब आपकी क्लासेस चल रही हैं स्टूडेंट, उस टाइम पे सिर्फ आप क्लासेस का लोड लो, सिर्फ और सिर्फ क्लासेस का लोड लो और कोई लोड मत लो, ठीक है, अगर आप वर्किंग एस्पिरेंट हो। और जिस दिन आपका क्लासेस खत्म होगी, ओवर होगी, उस दिन से आप जो है वो अपना फिर से वापस से वो थर्टी थर्टी मिनट वाला है ना, फिर से वापस से आना शुरू कर दो, ठीक है। इवन क्लासेस को भी आप ब्रेक कर करके देख सकते हो, आधी क्लास सुबह देख ली, आधी शाम को देख ली, दोनों के नोट्स कंपाइल किए, दिन में कभी भी पढ़ ली, रीडिंग ले ली, जब भी आपके पास टाइम है, ऑफिस में बैठ के टाइम है, मेट्रो में आ रहे हो तब आपके पास टाइम है, बस में आ रहे हो, ट्रैवल कर रहे हो तब आपके पास टाइम है, उस टाइम पे आप उसको क्या करो, कंप्लीट करो, राइट। ये बहुत ही you know practical ये चीज़ है, ठीक है, इसमें आप बहुत अच्छे से कवर कर जाओगे। ये तो बात होगी स्टूडेंट आपकी आपकी स्टडी की। अब मैं यहाँ पे बात करती हूँ स्टूडेंट सपोर्ट की। ये हालांकि मैं पहले बताना चाहती थी आपको, बट नहीं, स्टूडेंट को लगता है कि यार ये तो पहले से ही है हमारे पास, तो मे बी वो मेरी वीडियो स्किप कर देता, राइट। यहाँ पे मैं बात करती हूँ स्टूडेंट सपोर्ट की। सी here student, आप वर्किंग एस्पिरेंट हो तो आपको नीड है आपकी फैमिली की सपोर्ट की, आपकी फैमिली, आपके फ्रेंड्स, आपका सिबलिंग जो भी है, आपकी वाइफ, हस्बैंड जो भी है।
उनसे आप सपोर्ट लीजिए, उनको आप खुल के बताओ ओपनली कि मुझे पीसीएस ऑफिसर बनना है, so I need your support, ठीक है। तो जो भी आपके एक्स्ट्रा काम है, कई बार स्टूडेंट मेरे से आके बोलते हैं कि मैम मैं वर्किंग मदर हूँ, ठीक है, या मैं होम मेकर हूँ, तो बहुत सारे अदर जो काम है वो भी मेरे सिर पे होते हैं घर के, या तो टाइम मैनेज नहीं हो पाता। तो सी here student, आप अपने फैमिली से बैठकर बात करो कि उनका सपोर्ट लीजिए इमोशनली भी और काम में भी, ठीक है, कि जो भी एक्स्ट्रा काम है अब से आप ये चीज़ें जो है वो थोड़ा सा आप देख लीजिए, ठीक है, मैनेज कर लीजिए, ठीक है। अभी शादियों का सीज़न आ रहा है पंजाब में तो, तो आपको पता ही होगा इतनी सारी शादियाँ होती हैं तो रोज़ जाना पड़ता है, तो आप थोड़ा सा उसको अवॉइड भी कर सकते हैं, राइट। जो भी एक्स्ट्रा काम है, ठीक है, उसको आप थोड़ा सा शेयर कर सकते हो दूसरे के साथ, ठीक है। तो फैमिली का सपोर्ट होना यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि स्टूडेंट वो आपको टाइम मैनेज करने में बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकते हैं। टाइम मैनेज करने में वो आपकी बहुत हेल्प कर सकते हैं, ठीक है। वो आपको बहुत सारे इवन जो है छोटे छोटे जो है वो टाइम आपको निकाल के दे सकते हैं कि हाँ जी चलो ठीक है, अभी ये कोई बात नहीं, कहीं पे जाना है, किसी से मिल के आना है, कोई बात नहीं हम कर लेते हैं, ठीक है। या कई बार क्या होता है इतने सपोर्टिव फ्रेंड्स होते हैं, वही बोल देते हैं कि ठीक है कोई बात नहीं तुम पढ़ लो, ठीक है, हम ही कर लेंगे, राइट। तो इस तरीके से स्टूडेंट आप सपोर्ट ले सकते हो अपनी फैमिली का फॉर द टाइम मैनेजमेंट, ठीक है जी। और जो मैंने आपको इम्पॉर्टेंट चीज़ बताई वो क्या बताई कि हमेशा स्मॉल टास्क रखो। अपना कंपैरिजन स्टूडेंट कभी भी never compare yourself with fresher और जिसके पास 24 आवर वो डेडिकेट कर रहा है स्टडी को, नेवर कंपेयर विद देम, ठीक है, नेवर कंपेयर, क्योंकि जब आप उनके साथ अपना कंपैरिजन करोगे तो ऑब्वियसली आप पीछे ही होगे। बट इसका ये मतलब नहीं है स्टूडेंट कि आप कर नहीं सकते या आपका क्लियर ही नहीं होगा, नहीं, उसका जो लेवल है, उसकी जो सिचुएशन है, उसको उस पर छोड़ दीजिए, आप अपने साथ उसका कंपैरिजन मत करो, आप अपने हिसाब से उसको मैनेज करो स्टूडेंट। आप अपने तरीके से देखो कि हाँ जी मेरे पास ये ये टाइम बुक होता है, मैं ऑक्यूपाई हूँ इस टाइम पे, इसके अलावा जो मेरे पास टाइम बचता है उसमें मैं कैसे मैनेज करूँ, आप उस पर काम कीजिए। और कभी मत सोचो कि यार मेरा तो इतना पड़ा है, फलाने ने तो इतना कवर कर लिया, या वो तो सब कुछ करके बैठी है, मेरा तो नहीं होगा। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। इसीलिए तो मैंने आपसे बोला ना कि नोटिफिकेशन की वेट नहीं करनी। जो फ्रेशर्स हैं अगर वो कर रहे हैं तो भी समझ में आता है कि शायद मे बी वे थोड़ा ओवर कॉन्फिडेंट इस होंगे कि हाँ भी हम तो कर ही ले जाएंगे, हालांकि वो करेंगे नहीं, मेरी पहले भी एक वीडियो आई है इस चीज़। बट आप जो है वो नोटिफिकेशन की वेट मत कीजिए और अपनी प्रिपरेशन को बस आप कंटिन्यू रखिए, ठीक है जी।
क्लास नोट्स प्रिपेयर करने हैं, उनको रिवाइज करना है। जब क्लासेस आपकी ख़त्म हो जाएं तब आप क्या करो, जो भी आपकी एनसीईआरटी बुक्स हैं, आपकी एडवांस बुक्स हैं, उनकी आपकी उनको आप रिवाइज कीजिए। स्मॉल स्मॉल टास्क बनाइए जो डेली बेसिस पे आपकी कंप्लीट हो सके। ऐसा कोई डेली डेली टास्क मत बनाओ जो कंप्लीट ही नहीं हो सकता, है ना। दिन में आपको जितना भी टाइम हो उसको आप स्लॉट्स में बांटो, या one slot, two slot, three slot, उसको आप टाइम में बांट लो, थर्टी मिनट में बांट लो, फोर्टी में बांट लो, फिफ्टी फाइव में बांट लो, सिक्सटी में बांट लो कि हाँ जी मैं एक घंटा पढ़ सकता हूँ लगातार बैठ के, तो आप वो भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। मैंने थर्टी मिनट का इसलिए दिया क्योंकि कई बार मैंने देखा है ज़्यादातर खास करके हमारी जो फीमेल सेक्शन है वो बोलती है कि थोड़े थोड़े टाइम बाद कोई ना कोई हमें डिस्टर्ब करता रहता है या कुछ कुछ बीच में करना पड़ता है। मैंने उनके लिए बोला कि आप मिनिमम थर्टी मिनट का ले सकते हैं, ठीक है जी। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे स्ट्रेटजी बना सकते हो जैसे मैंने आपको बताया, बस रफली जो चीज़ें हैं उसको आपको माइंड में रखना जो मैंने आपको बताई है, ठीक है जी। ओके, ठीक है, ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे मैं लेक्चर कर रही हूँ over. Thank you, thank you so much. और हाँ, एक चीज़ और, हमारा आज से फर्स्ट नवंबर से जो बैच है वो हमारा स्टार्ट हो रहा है, लाइव प्लस रिकॉर्डेड, तो आप दोनों देख सकते हो, राइट, दोनों आप देख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। ऑफलाइन भी है, ऑनलाइन भी है, राइट। किसी का अगर आज का लेक्चर रह जाता है कोई बात नहीं, उसने बाद में रजिस्ट्रेशन किया मेरी वीडियो देखकर, तो डोंट वरी, आपका सिलेबस हो जाएगा, रिकॉर्डेड क्लासेस आपको मिल जाएंगी, ठीक है जी। ओके स्टूडेंट, मैं इसी के साथ लेक्चर कर रही हूँ over. Thank you, thank you so much, have a nice day.